अगर आपके पास भी कोई पुराना घड़ा पड़ा है या कोई पुरानी मटकी है, मटका है या फिर कोई फ्लावर पॉट है जिसका रंग उतर गया है, जो ख़राब हो गया है, तो जो तरीका मैं आपको इस वीडियो में बताने वाली हूँ उसका इस्तेमाल करके आप पुरानी चीज़ों को एक नया लुक दे सकते हैं। तो चलिए देखते हैं कैसे करते हैं इसे। इसके लिए हम फेविक्रिल की क्ले का इस्तेमाल करेंगे। शिल्पकार के नाम से आपको किसी भी बुक स्टोर पर मिल जाएगी और बहुत सस्ती मिलती है। इसमें ये दो पैकेट होते हैं, इनको हमें ओपन करके मिक्स करना होता है, जैसे कि हम एम सील को मिक्स करते हैं उसी तरीके से। ये देखिए, इस तरीके से अच्छे से मिक्स कर लो आप इसे। लगभग पाँच मिनट तक आप इसे अच्छे से प्रेस करिए और जब तक इसका पूरे का कलर एक जैसा नहीं हो जाए, यानी कि वाइट नहीं हो जाए, तब तक इसे मिक्स करना है। ये देखिए, ये अच्छे से मिक्स हो चुकी है। अब इसके बाद हम इसका इस्तेमाल करेंगे। हमने इसका एक रोल बना लिया इस तरीके से, टू पार्ट्स कर लिए हैं इसमें से और फिर से एक रोल बना रहे हैं। इसमें से हमने छोटे-छोटे पीसेस कट करने हैं जिनके हम बॉल्स बनाएंगे। ये देखिए, इस तरीके से हथेली से हमने इनके छोटे-छोटे से बॉल्स बनाने हैं। तो पहले हमने सारे बॉल्स बना करके रख लेने हैं और इस तरह से हम ग्रेप्स बनाएंगे बॉल्स का इस्तेमाल करके। आप चाहें तो कुछ और डिज़ाइन बना सकते हैं, कुछ अलग तरह के फ्लावर्स भी बना सकते हैं, बट मैं आपको बहुत ही सिंपल सा तरीका बता रही हूँ। ये देखिए, ये टू पीसेस लिए हैं और इनमें से इनको हमने गोला बना करके इस तरीके से फ्लैट कर दिया है। इसमें से हम पत्तियाँ बनाएंगे, तो दो लीव्स हम इसमें से बनाएंगे। तो इस तरह से फ्लैट करने के बाद हमने इसमें से इस तरह से कॉर्नर्स निकालने हैं, एक लीफ का शेप देना है इसे इस तरह से। तो ये सब चीज़ें हम पहले बना करके रख लेंगे और इसके बाद इनको असेंबल करेंगे या फिर इनको पेस्ट करेंगे, अटैच करेंगे। तो इस तरह से आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। आप पानी में हल्का सा डिप करेंगे हाथ को तो इसमें अच्छे से ग्लॉस आ जाएगा, फिनिशिंग अच्छी आएगी। तो आप हल्के से पानी का इस्तेमाल कर सकते हैं। और ये देखिए, पेंसिल से मैं इसमें लाइंस बना रही हूँ जिससे कि ये पत्ती की तरह दिखाई दे। तो एक पत्ती मैंने बना ली है, बाकी दूसरी लीफ में बाद में तैयार कर लूँगी। तो चलिए मैं आपको दिखाती हूँ कैसे इस्तेमाल करना है इसका। ये देखिए, मटकी ले ली है मैंने और एक पतला सा रोल बना करके ये देखिए मैं इसमें से थ्री ब्रांचेस बता बना रही हूँ। इसके ऊपर हल्का सा ग्लू लगा दिया मैंने जिससे ये पेस्ट हो जाए अपनी जगह पर। और ये साइडों वाले जो ब्रांच हैं वो हम पत्तियों के लिए रखेंगे, दूसरी पत्ती भी लगा दूंगी बाद में। ऊपर इसकी टहनी लगा देते हैं इस तरह से। और इसके बाद हमने ग्लू लगाते जाना है और जो बॉल्स हमने बनाए हैं उनको चिपकाते जाना है। इस तरह से हम ग्रेप्स का एक पूरा बंच चिपका लेंगे यहाँ पर। ये एक पुराना फ्लावर पॉट है, यानी कि मटकी है, जिसको मैंने डेकोरेट किया था कलर करके और काफ़ी टाइम होने के बाद ये ख़राब हो गई है। तो हम इसे एक नया लुक इस तरह से भी दे सकते हैं।
अब देखिए मैंने बाइंडर लिया है और गोल्डन कलर की डस्ट ली है। ये भी फेविक्रिल के हैं, आपको बुक शॉप से मिल जाएंगे आसानी से। इन दोनों को मिक्स करके हमने गोल्डन कलर तैयार करना है। गोल्डन डस्ट ले ली है एक बर्तन में और इसके बाद इसमें मैंने बाइंडर डाला है। इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है और इस तरह से हमारा गोल्डन कलर बनकर तैयार हो जाएगा। सेम प्रोसेस से हम आ, सिल्वर कलर भी तैयार कर सकते हैं। हम इसे गोल्डन या सिल्वर कैसा भी टच दे सकते हैं। तो ये देखिए कलर तैयार हो चुका है। गाढ़ा ही रखा है मैंने इसे। इसके दो कोट लगाऊंगी मैं। पहला कोट जब ड्राई हो जाएगा तो दूसरा कोट इस पर अप्लाई करेंगे। तो इस तरह से बड़े ब्रश का इस्तेमाल करते हुए हमने इसको कलर करना है। ये देखिए अच्छे से इसे कलर कर लेंगे और इसे सूखने के बाद एक घंटा छोड़ने के बाद हम एक बार इस पर और कलर अप्लाई करेंगे। बच्चों की खेलने वाली जो क्ले होती है ये उससे डिफरेंट होती है। ये कुछ ही घंटों में सूख कर तैयार हो जाती है। तो मैंने जो ग्रेप्स तैयार किए थे उसको मैंने ऐसे ही छोड़ दिया था पंखे के नीचे, तो ये कुछ ही घंटों में ड्राई हो चुके हैं। अब हम इसको कलर कर रहे हैं। ये देखिए एक कोट में कलर अच्छा नहीं आएगा, इसलिए आपको दोबारा से कोट करना पड़ेगा। तो किसी भी पुरानी मटकी का, किसी भी फ्लावर पॉट का आप इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके लिए उसे नया लुक दे सकते हैं, नया बना सकते हैं फिर से। तो मैं भी पुरानी मटकी को ही नया लुक दे रही हूँ इस तरह से। क्ले से आप इसके ऊपर फूल, पत्तियाँ कुछ भी तैयार कर सकते हैं। तो ये देखिए इसे कलर कर लेते हैं और इसे ड्राई होने के लिए छोड़ देंगे दो तीन घंटे के लिए। उसके बाद मैं दिखाती हूँ इसका फाइनल लुक। ये देखिए ये हमारा फ्लावर पॉट बनकर तैयार हो गया है। बहुत ही सुंदर दिख रहा है, ये देख सकते हैं। इसमें मैंने कुछ फ्लावर बंचेस लगा दिए हैं, जिससे आप इसे फ्लावर पॉट की तरह से इस्तेमाल कर सकते हैं, या फिर आप चाहें तो इसे कॉम होल्डर की तरह से, या फिर पेन होल्डर की तरह से, ब्रश होल्डर की तरह से भी इस्तेमाल कर सकते हैं, या फिर आप बिना फ्लावर्स के ही ऐसे ही कई सारी मटकियाँ सजा करके रख सकते हैं। तो कई तरीके से आप इन मटकियों का इस्तेमाल कर सकते हैं। ये किसी भी स्थिति में अच्छी लगती हैं, तो आप इनको इसी तरीके से डेकोरेट कर सकते हैं क्ले का इस्तेमाल करके। और ये क्ले बहुत ही आसानी से आपको बुक शॉप से मिल जाएगी। सिल्वर और गोल्डन कलर्स भी आपको मिल जाएंगे बुक शॉप से। Thanks for watching.